आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं shubhamsudamaa। तो आप लोगों को ये पता होगा कि टेलीग्राम व्हाट्सएप की तरह एक मैसेंजर ऐप है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आप टेलीग्राम में कोई भी डाटा को स्टोर करके रख सकते हैं, यानी कि आप फ़ोटो वीडियो को जैसे cloud storage में रखते हैं वैसे आप यहाँ पे cloud storage बना के टेलीग्राम पे अपना फ़ोटो वीडियो को मैक्सिमम टू जी बी तक का फाइल आप एक बार में उसमें वीडियो वगैरह भेज सकते हैं, ठीक है। और वहाँ पे आपका क्या होगा, जैसे आपने इस डिवाइस पे जो मैं डिवाइस चला रहा हूँ यहाँ पे आपने भेजा, और अगर आप किसी दूसरे डिवाइस पे भी लॉगिन करते हैं तो आपका जो वीडियो फ़ोटो स्टोरेज जो भी होगा वो सारा वहीं पे रहेगा, किसी भी डिवाइस पे एक्सेस कर पाएंगे, ठीक है। क्या होता है कि आपको फ़ोन में स्टोरेज का बहुत दिक्कत होता है और आप चाहते हैं कि कहीं ऐसे जगह रख दिया जाए जिसे कभी भी एक्सेस कर लिया जाए और उसे फ़ोन से डिलीट कर दिया जाए, तो आप ऐसा कर सकते हैं टेलीग्राम में अपना फ़ोटो वीडियो पीडीएफ कोई भी ऐसा फाइल है जिसे आप चाहते हैं कि डिलीट करना फ़ोन से और उसे कहीं दूसरी जगह शिफ्ट करना, तो आप टेलीग्राम के स्टोरेज पे जो cloud storage होगा वहाँ पे रखेंगे और उसके बाद आप अपने फ़ोन से डिलीट कर लीजिए, उसे आप फ्यूचर में कभी भी एक्सेस कर पाएंगे जब तक आपका टेलीग्राम अकाउंट होगा, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना टेलीग्राम ऐप जो है उसे ओपन कर लेना है, ठीक है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च कर सकते हैं सेव्ड मैसेज, या यहाँ पे थ्री लाइंस पे क्लिक करेंगे और जैसे आप थ्री लाइंस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी आपको सेव्ड मैसेज का ऑप्शन दिखाई देगा, ठीक है। तो जैसे अगर आप व्हाट्सएप यूज़ करते होंगे तो उसमें क्या होता है कि अगर आपका कोई भी फाइल होता है तो आपके फ़ोन में सेव होता है, या उसका जो बैकअप होता है वो क्या होता है, गूगल का जो जीमेल अकाउंट होता है वहाँ पे जाके स्टोर होता है। लेकिन जो टेलीग्राम का बैकअप है या आप कुछ फाइल सेव करके रखना चाहते हैं तो सेव्ड मैसेज में सेव करेंगे। मैं आपको दिखाऊंगा, जैसे मैं यहाँ पे वीडियो या फोटो डालूंगा और उसके बाद मैं ऐप को डिलीट करूँगा, फिर से एक्सेस करके देखूंगा होता है कि नहीं। तो यहाँ पे देखिए लिखा है योर cloud storage, ठीक है, forward message here to save them. आप जो फॉरवर्ड मैसेज करते हैं आप यहाँ पे सेव करके रख सकते हैं। Send media and file to store them, आपका जो मीडिया फाइल है वो यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं। Access this chat from any device, कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया। और लास्ट में use search to quickly find thing, आप सर्च करके यहाँ पे सर्च का भी ऑप्शन है। अगर आप मान लीजिए कोई वीडियो फोटो या नाम से सेव कर रखा है और यहाँ पे आपने डाल रखा है तो आप सर्च करके भी निकाल सकते हैं, ठीक है। अब मैंने आपको ये बता दिया कि cloud storage है टेलीग्राम पे, बट इसका यूज़ कैसे करेंगे, यानी कि यहाँ पे फोटो वीडियो वगैरह कैसे डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा है पिन का, इस पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप पिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे गैलरी दिखाई देगा। गैलरी में आपको कैमरे का ऑप्शन दिखाई देगा, यानी कि आप फोटो क्लिक करके या वीडियो क्लिक करके आप यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं, या आपको गैलरी का जो भी फोटो होगा वगैरह यहाँ पे दिखाई देगा। नीचे में आपको ऑप्शन दिखाई देगा फाइल, यानी कि आपका जो फ़ोन का स्टोरेज है वो आप यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं। लोकेशन है, कॉन्टैक्ट है, म्यूजिक है, आपको जो भी फाइल शेयर करना है कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर मान लीजिए आपको सिंगल फाइल भेजना है तो सिंगल पे क्लिक करेंगे, ठीक है। और अगर आपको मल्टीपल भेजना है तो आप मल्टीपल पे क्लिक कर सकते हैं।
तो मैंने यहाँ पे तीन फाइल सेलेक्ट किया है और यहाँ पे सेंड का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। देखिए दो फोटो जो था वो हमारा सेव हो गया है और जो वीडियो है उसमें थोड़ा टाइम लग रहा है। तो आप देख सकते हैं कि जो मेरा तीनों फाइल था वो सेव हो चुका है और जो वीडियो होगा आपके इंटरनेट के स्पीड पे डिपेंड करेगा कि आपका वीडियो कितनी जल्दी सेव होता है। जीमेल पे जब बैकअप लेता है वो अपने आप बैकअप ले लेता है। यहाँ पे आपको मैनुअली डालना पड़ेगा, यानी कि आपको वीडियो फोटो जो भी सेव करना है आप यहाँ पे खुद से आके यहाँ पे सेंड करेंगे और यहाँ पे आपका जो फोटो वीडियो फाइल वगैरह सेव हो जाएगा। उसके बाद आप गैलरी से डिलीट भी कर देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मान लीजिए कि अगर आपको फ्यूचर में इसे सेव करना है या डाउनलोड करना है तो आपको सिंपली इस वीडियो पर क्लिक करना है और जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे थ्री डॉट दिखेगा, इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देगा सेव टू गैलरी और आपके गैलरी में ये जो वीडियो है सेव हो जाएगा। जैसे हमने यहाँ पे गैलरी से फ़ोटो भेजा और वीडियो भेजा, यहीं पे आपको फाइल का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज और एक्सटर्नल स्टोरेज शो कर देगा। एक्सटर्नल जो आपका मेमोरी कार्ड लगा होगा तो इंटरनल पे आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, जो भी फाइल आपको सेव करना है आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो जैसे आपका फाइल सेलेक्ट हो गया, आपको जो भी फ़ोटो वीडियो फाइल वगैरह भेजना है इंटरनल से आपको उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट पे क्लिक करना है और आप देख सकते हैं जो हमने फिर से फाइल भेजा तो सेव हो चुका है। अब मैं आपको अपना टेलीग्राम ऐप है वो डिलीट करके दिखाता हूँ कि ये फिर से एक्सेस हो पाता है वीडियो फ़ोटो या कि नहीं, क्योंकि जब व्हाट्सएप डिलीट कर देते हैं तो आपका जो डाटा होता है वो डिलीट हो जाता है, फिर बैकअप वाले से आपको फिर बैकअप लेना पड़ता है, ठीक है। ये टेलीग्राम ऐप है, इसे मैं अनइंस्टॉल करता हूँ और यस, और इंस्टॉल हो गया। फिर से मैं इसे इंस्टॉल करूँगा। तो देखिए हमारा जो टेलीग्राम था इंस्टॉल हो चुका है और हम इसे ओपन करेंगे और फिर से स्टार्ट मैसेजिंग पे क्लिक करेंगे और इसके बाद हम लॉगिन कर लेंगे जिस नंबर पे हमने वो फाइल सेव किया था, ठीक है, सिंपली। तो आप देख सकते हैं हमारा जो लॉगिन हो चुका है और फिर से यहाँ पे सेव्ड फाइल का ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है, हम इस पर क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं सेव्ड मैसेज में जो हमने फ़ोटो वीडियो वगैरह सेव किया था वही वाला फाइल यहाँ पे आपका सेव है और आप इसे किसी भी डिवाइस पे एक्सेस कर सकते हैं, यानी कि आप कंप्यूटर या लैपटॉप में भी इसे एक्सेस करना चाहें तो एक्सेस कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। वहाँ पे भी आप अपने वीडियो फाइल को सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप मान लीजिए कि आपका फ़ोन का स्टोरेज भर रहा है तो आप यहाँ पे वीडियो फ़ोटो वगैरह डाल के और अपने स्टोरेज से डिलीट कर लीजिए, ठीक है। तो आप कुछ इस तरीके से टेलीग्राम का cloud storage यूज़ करके आप अपने फ़ोटो वीडियो वगैरह को यहाँ पे सेव रख सकते हैं, ठीक है। और इससे आपका जो फ़ोन का स्टोरेज होगा वो भी खाली हो जाएगा। तो आशा करता हूँ कि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक करिए, चैनल पर नहीं तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और कोई भी दिक्कत आता है तो comment करके जरूर पूछिएगा। Thank you for watching this video.